हेलो दोस्तों, आपका अपने चैनल Prakash pharma पे स्वागत है। तो आज हम एक ऐसे इंजेक्शन के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसके बारे में कभी ना कभी आपने भी डॉक्टर की क्लिनिक पे देखा होगा और आपके दिमाग में भी आता होगा कि ऐसी कौन सी दवा है जिसे लगाने के बाद लोग स्टिचेस यानी टाँके लगाते हैं या फिर आपको बिच्छू डंक कर दे, यानी बिच्छू जो है काट ले आपको, तो फिर कौन सा इंजेक्शन लगाते हैं डॉक्टर। तो अगर नए हैं इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, उन लोगों तक जरूर पहुंचाएं जिनको इसके बारे में क्यूरियोसिटी है। तो चलिए हम समय को ना बर्बाद करते हुए शुरू करते हैं। तो आइए मिलिए सबसे पहले हमारे प्रोडक्ट lignocaine injection से। मैं आपको इसको नज़दीक से दिखा देता हूं ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि इंजेक्शन देखने में कैसा होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं इंजेक्शन देखने में कुछ ऐसा होता है। इसकी पैकेजिंग होती है, ऊपर से इसमें कवर्स लगे होते हैं। ये अलग-अलग प्रकार के ब्रांड नाम से जो मार्केट में उपलब्ध है, मान लीजिए लॉक्स 2% के नाम से, या जाइलोकेन के नाम से, या lignocaine के नाम से, या लेडोकेन के नाम से मार्केट में आपको रेंडमली मिल जाएंगे। किसी भी मेडिकल शॉप से आप इसको परचेज कर सकते हैं। हम बात करें इसमें पाए जाने वाले इंग्रेडिएंट की, तो बेसिकली इसमें जो इंग्रेडिएंट होता है वो लिग्नोसिन पाया जाता है। जो लिग्नोसिन एक प्रकार का ऐसा इंग्रेडिएंट होता है जो कि किसी एक पर्टिकुलर बॉडी पार्ट को एनेस्थाइज करने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसका आप प्रयोग किसी भी एक बॉडी पार्ट को एनेस्थीसिया देने के लिए, यानी किसी एक पर्टिकुलर बॉडी पार्ट को आपको सुन्न करना है, उसमें सुन्नपन लाना है, चाहे आपको छोटा ऑपरेशन करना हो, गांठें निकालनी हो या स्टिचेस यानी टाँके लगाने हो, तो कुछ समय के लिए आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। एनेस्थीसिया के रूप में इसका प्रयोग रैंडमली किया जाता है। ये इंजेक्शन जो होता है लगाने के बाद 2 से 3 मिनट में इफेक्ट दिखाना शुरू कर देता है, यानी जो बॉडी सरफेस होता है आपका 2 से 3 मिनट में सुन्न हो जाता है। और आप कोई भी काम करना चाहें, स्टिचेस लगाना चाहें या फिर काटना चाहें, फाड़ना चाहें उसे, तो आसानी से आप इजीली फाड़ सकते हैं, जिससे कि पेशेंट को किसी भी प्रकार का पेन नहीं महसूस होगा। बेसिकली अगर आपको कहीं पे जलन सी महसूस हो रही है, बर्निंग से महसूस हो रही है, अक्सर देखा गया है कि जब बिच्छू डंक मारता है, बिच्छू काटता है, तो वहाँ पे जलन बहुत ज़्यादा होती है, उसमें इन्फ्लामेशन बहुत ज़्यादा होती है, तो इसको इन्फ्लामेशन को रोकने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसमें होता यह है कि सोडियम चैनल्स होते हैं जिसके थ्रू जो इन्फ्लामेशन होता है, जो जलन होती है, पूरे बॉडी में रैपिडली से भागती है, यानी दौड़ती दौड़ने लगती है। जो लिग्नोसिन होता है सोडियम चैनल को ब्लॉक कर देता है, जिसकी वजह से जो जलन महसूस होती है बिच्छू को काटने से या फिर इन्फ्लामेशन महसूस हो सकता है, आपके ब्रेन तक नहीं जाता, जिसकी वजह से आपको रिलीफ देखने को मिलता है। अगर आपको किसी पर्टिकुलर बॉडी सरफेस पे इन्फ्लामेशन हो रहा है, दर्द हो रहा है, मान लीजिए आपने कहीं टैटू करवाया है उसके वजह से बहुत ज़्यादा इन्फ्लामेशन हो रहा है, तो वहाँ पे आप lignocaine injection का प्रयोग कर सकते हैं। आपको गांठों में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, सूजन बनी हुई है आपके गांठों में, तो वहाँ पे आप लिग्नोसिन का प्रयोग कर सकते हैं।
या फिर आपको किसी पर्टिकुलर एरिया पे जहां आपको परमानेंट उसे सुन ही रखना है वहां पे आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो अगर आपको नॉर्मल चोट लगी है जहां से ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो रहा है और वहां पे स्ट्रेचर लगाना, तो वहां पे इसका प्रयोग कर सकते हैं। नॉर्मल कंडीशन में इसका प्रयोग एमपी डॉक्टर्स या फिर प्रैक्टिशनर या फार्मासिस्ट या फिर डॉक्टर करते हैं। बेसिकली एक emergency ड्रग के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। ICU में जहाँ पे पेशेंट भर्ती होते हैं वहाँ पे emergency injection के रूप में Iv भी इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन आपको मैं सलाह दूंगा कि, कि कभी भी इसका प्रयोग Iv ना करें, हमेशा इसका प्रयोग Im या सबकुटेनियस यानी त्वचा के नीचे ही प्रयोग करें। Im से आपको ये बेनिफिट्स होगा कि ये नसों में नहीं जाएगा, जिससे कि आपको हार्ट से रिलेटेड कोई और परेशानी काज नहीं होगी। हम बात करें कि ये कैसे काम करता है, तो बेसिकली ये इसका काम होता है कि ये जो आसपास की नर्व सेल होती हैं जहाँ पे आप इसको इंजेक्ट करते हैं उस नर्व सेल को डेड कर देता है कुछ समय के लिए। उसमें जो चैनल्स का सर्कुलेशन होता है और नहीं होता है, जिसकी वजह से जो सिग्नल्स होते हैं आपको मस्तिष्क को नहीं जाते हैं, जिसकी वजह से जो पेन होता है या फिर इन्फ्लामेशन होता है आपको डिक्रीज होता है या फिर नहीं हो रहा है, ऐसा कुछ महसूस होता है। चलिए हम बात कर लेते हैं इसके होने वाले असर की और जो असर होता है कितने लंबे समय तक होता है। तो बेसिकली इसका असर दो से लेकर तीन मिनट में दिखाई पड़ सकता है और दिखाई पड़ता भी है, लेकिन कभी-कभी देखा गया है कि इसका जो असर होता है लॉन्ग टर्म में भी होता है, यानी आपको एक बार एनेस्थीसिया, सरफेस एनेस्थीसिया का इस्तेमाल किया गया जो कि सरफेसर्स के लिए है, तो लंबे समय में भी इसका इफेक्ट देखने को मिल सकता है। यानी जिस बॉडी पार्ट पे आपको लगाया गया है वो बॉडी पार्ट आपको लंबे समय तक सुन महसूस हो सकता है। चलिए हम बात कर लेते हैं इसके और वेरिएंट की। तो इसके अलग-अलग प्रकार के वेरिएंट मार्केट में उपलब्ध हैं। इसके पैकेजिंग के वेरिएंट दो एम एल, पाँच एम एल, दस एम एल और तीस एम एल, पचास एम एल के रूप में उपलब्ध है। और हम बात करें बाया इंग्रेडिएंट, यानी इंग्रेडिएंट के बेसिस पे ये किन किन वेरिएंट में मार्केट में उपलब्ध है, तो बेसिकली दो percent, zero point five percent, one percent के वेरिएंट में मार्केट में उपलब्ध है। हमने बात किया था ICU में प्रयोग किए जाने पर, तो ICU में जो इसका प्रयोग होता है वो बॉडी वेट के अनुसार यानी चार मिलीग्राम पर केजी के अनुसार प्रयोग किया जाता है और अलग-अलग जगहों पे डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार इसका प्रयोग करते हैं। कभी भी आप इसका प्रयोग घर पे ना करें, यह एक emergency injection के रूप में हॉस्पिटल्स में प्रयोग किया जाता है। चलिए बात कर लेते हैं इसको लेने के बाद होने वाले साइड इफेक्ट की। तो बेसिकली इसको लेने के बाद आपको ब्लरिंग विजन हो सकता है, एक के स्थान पर दो चेहरे नजर आ सकते हैं, या हो सकता है आपको कुछ धुंधला दिखाई पड़े, आपको कुछ गर्मी सी लग सकती है, आपको ऐसा लग सकता है कि हमारे शरीर से पसीने निकल रहे हैं, या फिर जलन सी महसूस हो सकती है, या फिर आपको वोमिटिंग सा फील हो सकता है, आपको चक्कर आ सकते हैं। कुछ नॉर्मल सिम्टम्स हैं जो इसको लेने के बाद आपको दिखाई पड़ेंगे। चलिए बात कर लेते हैं कि कौन से ऐसे पेशेंट हैं जहां पे आप इनका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो कोई ऐसा पेशेंट है जिसे हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, या फिर कोई ऐसा पेशेंट है जिसे लीवर की प्रॉब्लम हो, किडनी से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, या फिर वो एनेस्थेसिया जो कि lignocaine का इंजेक्शन होता है उससे सेंसिटिव है, तो इन सब जगहों पे आप इसका प्रयोग बिल्कुल ना करें। तो आप इसका प्रयोग प्रेग्नेंट लेडी के लिए भी कर सकते हैं, वहाँ पर भी सेफ है, और ऐसी महिला के लिए भी कर सकते हैं जो अपने बच्चों को दूध पिला रही हो। कि आप इसका प्रयोग बच्चों पे नहीं कर सकते हैं, बच्चों पे lignocaine का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। तो आशा करते हैं कि जो भी आज आपको lignocaine injection के बारे में बताया गया है आपको पसंद आया होगा और आपके मन में जो भी डाउट रहा होगा इस इंजेक्शन से रिलेटेड वो दूर हुए होंगे, चाहे वो डाउट हो कि कितने समय तक सुन्नपन बना रह सकता है या फिर कहाँ कहाँ पे इसका प्रयोग कर सकते हैं, बिच्छू के काटने पे कौन सा इंजेक्शन लगाया जाता है या फिर इन्फ्लामेशन में कौन सा इंजेक्शन प्रयोग किया जाता है। तो ये रही आज हमारी जानकारी lignocaine injection के बारे में। आशा करते हैं कि जो भी बताया गया है आपको Prakash Pharma चैनल के माध्यम से आपको पसंद आया होगा। इसी तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें ताकि हम आपको अच्छी अच्छी जानकारियां प्रोवाइड करा सकें। इसके और प्रकार के फॉर्म भी मार्केट में उपलब्ध हैं, चाहे वो जेल हो या फिर अलग प्रकार के फॉर्म। अगर आपको रिक्वायरमेंट है तो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, आप जाके कमेंट करें, मैं बिल्कुल उस पर नया वीडियो लाके आपको दूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, उन लोगों को जरूर शेयर करिए जिनको इसकी ज़रूरत है। Thank you.